हेलो दोस्तों, 29 को था संडे, ये 30 का daily PIB analysis है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होंगे वो डिस्कस करेंगे। वैसे भी जो हमारा संसद यानी पार्लियामेंट का सेशन है वो समाप्त हो गया है, तो पीआईबी में बहुत कम न्यूज़ आने लगी, लेकिन फिर भी हम 5 या 6 न्यूज़ तो कलेक्ट कर ही लेते हैं। और पहले से मैं 6 का एवरेज लेके चला था, कम से कम 6 न्यूज़ तो होनी चाहिए डेली, वरना क्या मतलब है। और पीआईबी बहुत इंपॉर्टेंट है। जीडीपी का डाटा रिलीज हो गया है इस वर्ष यानी फिनेंशियल ईयर 22 के फर्स्ट क्वार्टर के लिए। कितना रहा है GDP growth rate? 20 point something percent रहा है, वो current affairs में हो गया है। आने वाली वीडियोस में बता दूंगा। आज ये देख लेते हैं जीडीपी का डाटा कैलकुलेट कौन करता है या फिर रिलीज कौन करता है। ये देख लीजिए, एनएसओ नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, उन्होंने रिलीज कर दिया है डाटा। पहले था सीएसओ, सीएसओ और एनएसएसओ था, उन दोनों को मिलाकर एनएसओ बना दिया गया, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। इन्होंने 2021-22 के लिए यानी फर्स्ट क्वार्टर अप्रैल से जून तक के लिए जीडीपी का डाटा रिलीज कर दिया है कांस्टेंट और करंट प्राइस पर। तो ये देख लीजिए आप, इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए एग्रीकल्चर एलाइड सेक्टर है। फर्स्ट क्वार्टर एस्टिमेट जारी कर दिया गया है। ये जो फर्स्ट क्वार्टर डाटा लिया गया है डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कॉर्पोरेशन से लिया गया है, चाहे किसी का भी हो, ठीक है। तो भले ही वो एनएसओ जारी करता है, लेकिन एग्रीकल्चर से related data department of agriculture cooperation and farmer welfare ने इनको दिया है। अच्छा, ये कैसे डिफाइन किया जाता है? तो हमारे लिए इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन जो इंपॉर्टेंट होता है उसी के आधार पर, या फिर उसके बाद कंट्रोल जनरल ऑफ अकाउंट की जो रिपोर्ट होती है, कंट्रोल एंड ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्ट होती है, यूनियन स्टेट गवर्नमेंट के जो स्टेट, अ, एक्सपेंडिचर होते हैं, उन सभी को शामिल किया जाता है जब भी जीडीपी का डाटा कैलकुलेट किया जाता है। एक और खास है कोर इंडस्ट्रीज, याद रखिएगा इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन ये आपका क्वार्टरली रिलीज किया जाता है, ठीक है। लेकिन ये और जीडीपी दोनों, लेकिन जो 8 कोर इंडस्ट्रीज हैं, पहली बात तो उनको जारी कौन करता है? Office of economic adviser, commerce ministry के तहत, और वो मंथली रिलीज किया जाता है, वो अभी आज ही वीडियो में पढ़ेंगे। Index of industrial production, production sorry, ये भी मंथली कंपाइल किया जाता है, मैं क्या बोल गया, क्वार्टरली बोल गया। जीडीपी का डाटा क्वार्टरली जारी किया गया, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इसका मंथली जारी किया गया, सीएसओ इसको जारी करता है, ठीक है। बाकी वो ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर जो इंडेक्स 8 कोर इंडस्ट्रीज के लिए जारी करता है वो अलग बात है। आईआईपी इंडस्ट्री ग्रुप की ग्रोथ रेट बताता है। इसमें broad sector, use based sector को डिफाइन किया जाता है अलग से। जैसे ब्रॉड सेक्टर कौन से, माइनिंग, मैन्युफैक्चरिंग, इलेक्ट्रिसिटी, इनको ब्रॉड सेक्टर में शामिल किया गया। Use based goods, capital goods, intermediate goods, इनको। आईआईपी का बेस ईयर क्या है, 2011-12। आईआईपी क्या करता है, प्रोडक्शन की फिजिकल वॉल्यूम को ही मेजर करता है, यानी जो इस बार प्रोडक्शन हुआ है कितना हुआ है और अगली बार कितना होगा या प्रीवियसली कितना हुआ था वो देखता है। तो इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या सभी लोग क्वार्टरली जीडीपी, एडवांस जीडीपी एस्टिमेट के लिए कैलकुलेट करते हैं। तो थोड़ा सा फैक्ट आप देख लीजिए, आईआईपी इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, इसको सीएसओ जारी करता है मंथली बेसिस पे। वहीं Index of eight core industries जो कि आईआईपी का 40.27% पार्ट वेटेज रखता है, उसको जारी किया जाता है office of economic adviser commerce ministry के तहत। वहीं जीडीपी का डाटा क्वार्टरली जारी किया जाता है, कौन जारी करता है? सीएसओ। ये आप जरूर याद रखिएगा, जब भी एग्जाम में पूछेंगे तो क्वार्टरली ऐसे स्टेटमेंट दे देंगे, फिर कंफ्यूजन करेंगे। अमित शाह जी ने क्या किया भाई? लड्डू डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम लॉन्च की है प्रेग्नेंट वुमेन्स, जो वुमेन्स हैं उनके लिए अपने पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी से। तो कहाँ से ये सांसद हैं अमित शाह जी? गांधीनगर से, राज्यसभा सांसद है ना। उन्होंने लड्डू डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम लॉन्च की है। इनका कहना है कि लॉर्ड कृष्णा का गुजरात में जन्म हुआ था, फिर गुजरात में जन्म नहीं, सॉरी, लॉर्ड कृष्णा का जन्म मथुरा में हुआ था, लेकिन गुजरात में रहे थे और धर्म को उन्होंने प्रचारित किया, गीता उपदेश दिया, ठीक है। गुजरात उनकी कर्म भूमि रही है, द्वारिका उनकी कर्म भूमि रही है, आपको पता ही है। कृष्ण जन्माष्टमी 30 अगस्त को थी, इसीलिए अमित शाह जी ने लड्डू डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम लॉन्च की है प्रेग्नेंट वुमेन्स के लिए। आपको याद रखना है, ऐसा ना हो कि एग्जाम में क्वेश्चन आपसे पूछ लें कि प्रेग्नेंट वुमेन्स के लिए लड्डू डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम इनमें से किसने जारी की है, तो आप स्मृति ईरानी लगा के चले आओ, ministry of women and child development, ये याद रखिएगा। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने कहा था नेशनल न्यूट्रिशन मिशन जब लॉन्च किया था तब कहा था कि मदर्स और चिल्ड्रंस को न्यूट्रिशियस डाइट मिलनी चाहिए, सही पोषण देश पोषण। नेशनल न्यूट्रिशन मिशन हम लोग ढंग से पढ़ चुके हैं, कई बार पढ़ चुके हैं, मेरे ख्याल से उसका कुछ भी आपसे अगर पूछ लिया जाए तो आप बता सकते हैं। मिस्टर होम मिनिस्टर जी ने कहा सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट इन्होंने कई सारे न्यूट्रिशन रिलेटेड प्रोग्राम रन कर रहे हैं या फिर रन किए हैं। पिछले 3 वर्षों में 7.5 करोड़ प्रेग्नेंट वुमेन्स को और 3 करोड़ लैक्टेटिंग मदर्स को, यानी दुग्धपान करवाने वाली महिलाओं को फॉलिक एसिड सप्लीमेंट्स की 180 डोजेस दी जा चुकी हैं। तो कितना अच्छा काम हो रहा है इनका कहना है। हालांकि ये डॉक्यूमेंट भी हो सकता है, वो बात नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ तो इंप्रूवमेंट हो ही रहा है। प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान 2016 में लॉन्च कर दिया गया। 3 करोड़ महिलाएं जो है प्री नेटल टेस्ट करवा रही हैं इस दौरान। प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान हेल्थ मिनिस्ट्री द्वारा शुरुआत किया गया 2016 में। नेशनल प्रोग्राम है, हर महीने की 9 तारीख को फ्री मेडिकल ट्रीटमेंट मिलता है प्रेग्नेंट लेडीज़ को, ये आपको पता ही होगा। प्रधानमंत्री मोदी जी ने ढंग से सितंबर में ही लॉन्च किया था मेरे ख्याल से 2016 के आसपास। तब से हर महीने की 9 तारीख को आप जाकर किसी भी सरकारी या प्राइवेट में भी है, कुछ लिस्टेड हॉस्पिटल है, वहाँ पे जाकर अपना फ्री में चेकअप करवा सकते हैं और हेल्थ इशूज़ के विषय में आपको बताया जाएगा। हाँ, यहाँ पे आपको याद रखने वाली जरूरत यह है कि ये जो प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान है ये एप्लीकेबल है सिर्फ प्रेग्नेंट वुमेन्स के लिए, और वो भी प्रेगनेंसी पीरियड 3 मंथ से लेकर तीन छः महीने के बीच में हो तो आप जाके आप फ्री ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। इसमें वुमेन्स को क्या कलर कोडिंग, कलर स्टिकर दिया जाएगा। जो सीरियस पेशेंट होंगे उनको रेड, जो हाई ब्लड प्रेशर वाले होंगे उनको ब्लू और other disease related yellow sticker. ये आपको फैक्ट याद रखना है।
अभी मैंने आपको बताया था आईआईपी इंडस्ट्रियल इंडेक्स, ये आपको बताया था आईआईपी। अब देख लीजिए इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, उसी के एक पार्ट में है इंडेक्स ऑफ 8 कोर इंडस्ट्रीज, ये भी मंथली जारी किया जाता है, लेकिन ऑफिस फॉर इकोनॉमिक एडवाइजर इसको जारी करता है 2011-12, इसका भी बेस ईयर है, ये याद रखिएगा। ये आप देख लीजिए इसका डाटा जारी हो गया है, हर हर महीने जारी होता है, जुलाई का है ये। तो अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं 18 सितंबर को, तो मेरे ख्याल से यही लेटेस्ट डाटा आपके लिए होगा। 8 कोर इंडस्ट्रीज कौन कौन सी हैं, पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए। Coal, crude oil, natural gas, refinery, steel, cement, fertilisers, electricity. Exam में आप सोचेंगे सबसे ज़्यादा वेटेज किसका है, तो टॉप 2 याद रखिएगा। टॉप 2 में कौन आता है, रिफाइनरी का सबसे ज़्यादा वेटेज है, फिर सेकंड नंबर पे इलेक्ट्रिसिटी आता है। लेकिन जब ये 8 कोर इंडस्ट्रीज के लिए इंडेक्स शुरू हुआ था तब इलेक्ट्रिसिटी का सबसे ज़्यादा था, लेकिन बाद में चेंज हुआ, रिफाइनरी का सबसे ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो बॉटम 2 पे कौन है, फर्टिलाइजर और सीमेंट। टॉप 2 पे कौन है, रिफाइनरी एंड इलेक्ट्रिसिटी। ये है आपका वेटेज। हालांकि आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं आईआईपी में, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में 8 कोर इंडस्ट्रीज का वेटेज कितना है, तो 40.27%, अभी बताया था मैंने आपको, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। जुलाई 2021 के, इक्कीस के दौरान 8 कोर इंडस्ट्रीज का इंडेक्स रहा 134, जो कि लास्ट ईयर जुलाई 2020 से 9.4% अधिक था। इसमें कोल, नेचुरल गैस, रिफाइनरी ये सब वर्तमान में बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहे हैं। फाइनल ग्रोथ देखी जाए अगर इंडेक्स ऑफ 8 कोर इंडस्ट्रीज की, ये तो अप्रैल के लिए नहीं हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, अप्रैल से जुलाई के लिए इंपॉर्टेंट है। 8 कोर इंडस्ट्रीज का कहने के लिए 21.2% ग्रोथ रेट रही है लास्ट फाइनेंशियल ईयर से। 8 कोर इंडस्ट्रीज में मैंने वेटेज आपको बता दिया। अब बता देता हूँ कि सबसे ज़्यादा ग्रोथ रेट लास्ट क्वार्टर में किसकी रही है, तो देख लीजिए आप यहाँ पर 21% जुलाई 2021 में सबसे ज़्यादा ग्रोथ रेट रही है। अगर ओवर लास्ट जुलाई देखा जाए तो सीमेंट की, ठीक है। आपसे इतना सब नहीं पूछेंगे, वेटेज आपको जरूर याद रखना है, ठीक है। ओवरऑल ग्रोथ रेट पूछेंगे तो आप वो यहाँ से देख लीजिएगा, जुलाई की मत देखिएगा, अप्रैल से जुलाई की देखिएगा जब भी देखिएगा। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। आठवीं मीटिंग हुई है बिम्स्टेक ग्रुप के एग्रीकल्चर एक्सपर्ट की, वो हम लोग वहाँ पढ़ चुके हैं, आज फिर से पढ़ लेते हैं। अटेंड किसने किया, मैंने आपको ये भी बताया था, minister of state for agriculture ministry, ये अटेंड की गई थी। तो ये आप देख लीजिए, यहाँ पे शायद नाम नहीं लिखा हुआ है, लेकिन मैंने आपको, हाँ, डॉक्टर त्रिलोचन मोहपात्रा इन्होंने अटेंड किया, साथ ही साथ डॉक्टर ठंडा, कई डेप्यूटी, ये सब कई सारे लोग हैं, कोई मतलब नहीं इनको पढ़ने का। हाँ, ये देख लेते हैं हम लोग। आठवीं मीटिंग हुई है बिम्स्टेक के एग्रीकल्चरल एक्सपर्ट्स की, यानी बिम्स्टेक कंट्री के जितने भी एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया। इस समय बिम्स्टेक की चेयरमैनशिप किसके पास है, श्रीलंका के पास है, 2017 से 2022 तक। तो श्रीलंका के जो पर्सन थे उन्होंने हाईलाइट किया 2021 की यूएन फूड सिस्टम समिट जो कि सितंबर या अक्टूबर में होने वाली है, उसकी बात की गई। और एग्रीकल्चर फूड सिस्टम ग्लोबली क्या चल रहा है, उसका ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हो रहा है, इन सब की बातें की गई। की एरिया क्या थे इस मीटिंग के, livestock, poultry, aquatic animal disease, biosecurity, aquaculture, digitisation, promote pricing, precision farming, ये सब थे आपके बिम्स्टेक एग्रीकल्चर मीटिंग के उद्देश्य। आठवीं मीटिंग हुई है, आपको याद रखना है।
Current affairs में मैंने यही बताया है कि इसकी पहली मीटिंग कब हुई थी, मेरे ख्याल से म्यांमार में हुई थी 2019 के आसपास, तो वो आप वहाँ से देख लीजिएगा। BIMSTEC South and South East Asian countries है बिम्स्टेक, जिसमें आप देख लीजिए साउथ एशिया से कितनी कंट्रीज हैं, पाँच कंट्रीज हैं, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका। ये पाँच कंट्रीज साउथ एशिया से हैं, दो कंट्री हैं म्यांमार और थाईलैंड साउथ ईस्ट एशिया से। तो बिम्स्टेक में सात कंट्री हैं। ढाका में मेरे ख्याल से इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, ढाका में इसका हेडक्वार्टर, हाँ ढाका में होगा, ढाका ही में होगा इसका हेडक्वार्टर अगर यहाँ पे लिखा हुआ है तो फिर ठीक है। बिम्स्टेक से आपसे पूछ लिया जाएगा कि कितने एरियाज पे फोकस करता है, तो 14 एरियाज पे फोकस करता है। आप यहाँ पे देख लीजिए, जब बिम्स्टेक की स्थापना हुई तो स्टार्टिंग में 6 एरियाज यानी 6 सेक्टर से, बाद में 14 सेक्टर हो गए कॉपरेशन के। 1997 बिम्स्टेक की स्थापना हुई थी, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, ये है आपका बिम्स्टेक का फुल फॉर्म। बाकी ये पॉपुलेशन वगैरह तो आपसे पूछेंगे नहीं। फोर्थ समिट बिम्स्टेक की 30 अगस्त से 31 अगस्त 2018 काठमांडू में हुई थी, और मैंने आपको बताया प्रेसिडेंसी इसमें श्रीलंका के पास है 2017 से 22 तक। तो इतना ही इंपॉर्टेंट था। अगला है पोषण माह, इस समय सेलिब्रेट किया जा रहा है सितंबर में। तो current affairs में ये तो पढ़ लिया था हम लोगों ने कि पोषण माह भाई सेलिब्रेट किया जाता है सितंबर में, लेकिन हम लोगों ने ये नहीं पढ़ा कि हर महीने के लिए डिफरेंट डिफरेंट थीम, हर वीक के लिए डिफरेंट डिफरेंट थीम है पोषण माह में। मिनिस्ट्री ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट, इसमें कौन है मिस्टर स्मृति ईरानी। देखिए पोषण अभियान गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का फ्लैगशिप प्रोग्राम है children's, adolescent girl, pregnant women और लैक्टेटिंग मदर्स के लिए। 4 लोग कवर होते हैं पोषण अभियान में। प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा 8 मार्च 2018 यानी इंटरनेशनल वुमेन्स डे को लॉन्च किया था झुंझुनू राजस्थान से। ठीक है, पोषण का full form prime minister's overarching scheme for holistic nutrition, जो कि याद होनी चाहिए आपको। ये क्या करता है, माल न्यूट्रिशन को एडिट करता है जो भी इन चार लोगों में ही, children's, adolescent girl, pregnant women and lactating mothers. तो ये याद रखिएगा। पोषण अभियान में 2 2 3 2% डिक्रीज करना है क्या, स्टंटिंग, एनीमिया, ये सब बताया था मैंने आपको, और मेरे ख्याल से इतनी बार लोग पढ़ चुके हैं कि आज उसको रिवाइज करने का टाइम नहीं, और यहाँ पे मैंने ऐड भी नहीं किया है। अब क्या किया इन्होंने, पोषण अभियान मिशन पोषण 2.0 लॉन्च कर दिया है। सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण 2.0 अनाउंस किया गया था बजट 2021-22 में, वो बजट में हम लोग कवर कर चुके हैं, वो भी यहाँ पे पोषण माह को क्या, इसके कई सारे थीम रखे गए हैं, मतलब कि पूरे महीने सितंबर आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं तो पूरे सितंबर महीने में पोषण माह के लिए थीम रखे गए हैं वीक वाइज। 1 से 7 सितंबर के लिए वीक है प्लांटेशन एक्टिविटी यानी पोषण वाटिका। फिर दूसरा जो वीक है 8 से 15 सितंबर योगा एंड आयुष, ये भी है। 16 से 23 सितंबर रीजनल न्यूट्रिशन किट डिस्ट्रीब्यूट करना है आंगनवाड़ी बेनिफिशियरीज को। और उसके बाद 24 से 30 सैम चिल्ड्रंस और न्यूट्रिशनल फूड, इन चारों पे आप याद रखिएगा। बहुत कुछ खास न्यूज़ नहीं थी इस वाले आर्टिकल में। अगले वाले में देखते हैं 31 में कितनी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उससे पहले आप यहाँ देख लीजिए कि जो पोषण माह, ये क्या है, पोषण माह 30, ड्यूरिंग द पोषण माह 30 पोषण वाटिका सभी स्टेक होल्डर, आंगनवाड़ी स्कूल, मतलब कि जितने भी आंगनवाड़ी हैं, स्कूल हैं, प्रीमिसेस हैं, ग्राम पंचायत हैं, वहाँ पर पोषण वाटिका लगाई जाएगी। पोषण वाटिका में क्या न्यूट्रिशियस फूड्स प्लांटेशन होगा। मैंने बताया था दिल्ली में स्मृति जुबिन ईरानी ने ये आपकी पोषण वाटिका लगाई थी, ये मैंने आपको पढ़ाया Current Affairs में। यहाँ पे फिर से आप देख लीजिए, पोषण अभियान 8 मार्च को लॉन्च किया गया। और अभी आप देख लीजिए, मैंने बताया था कि साथ कवर नहीं किया, ये देख लीजिए आप, यहाँ पे दो दो परसेंट, तीन परसेंट, दो परसेंट पर एनम डिक्रीज करना है। 2018 में लॉन्च हुआ था, 2022 तक। लेकिन आपको याद रखना है कि स्टंटिंग के लिए अलग से था, 0 से 6 ईयर, पहली बात तो ये याद रखिएगा, 0 से 6 ईयर के बच्चों स्टंटिंग के लिए ये था कि 2022 तक स्टंटिंग जो 38% थी जब ये लॉन्च किया गया था, 38.4%, उसको 25% करता है। ये जो दो दो तीन दो परसेंट है, इसमें सिर्फ एनीमिया के लिए 3% है, बाकी चाहे अंडर न्यूट्रिशन हो या फिर लो बर्थ वेट हो, स्टंटिंग हो, इन सबको दो दो परसेंट कम करना है। उसके अलावा जो पोषण अभियान है, इसके तहत एक national council of nutrition setup की गई है, जो कि वाइस चेयरमैन नीति आयोग के द्वारा हेड की जाती है। तो एग्जाम में आपसे पूछ लेते हैं नेशनल काउंसिल ऑन न्यूट्रिशन, इसको हेड कौन करता है? तो नीति आयोग के वाइस चेयरमैन। वर्तमान में कौन है? राजीव कुमार। तो ये इतने ही आर्टिकल थे पीआईबी में 30 अगस्त के, आप पढ़ लीजिएगा, आराम से याद हो जाएंगे, कुछ भी खास नहीं है पढ़ने को 30 अगस्त वाले आर्टिकल में, 31 वाले में देखिए।